अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to dastarkhwan. आज हम बनाएंगे बिल्कुल नए तरीके की मूंग बरियों की कचौड़ियाँ, जो खाने में बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार और जायकेदार है। ये वन कप हमने मूंग की बरियाँ ले ली, इसको हमने भिगा दिया है पाँच मिनट के लिए। ये पाँच मिनट में अच्छी तरीके से फूल जाएगी। और ये मिक्सिंग बाउल दो कप हम मैदा लेंगे, ये देखिए, और हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून अजवाइन। अजवाइन को हमें क्रश करके डालना है, इससे खुशबू बहुत बढ़ जाती है। और 125 ग्राम हम इसमें घी लेंगे मोइन के लिए। आप घी से मोइन करिए, मोइन बहुत अच्छा होता है। आप डालडा भी ले सकते हैं। ये देखिए, और इसे हमें अच्छे से रब करना है कि इसका मोइन बहुत अच्छा हो, इसलिए हम इसे बहुत अच्छे से मसलेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें मसलना। आप दोनों हाथ से इसे रब कर सकते हैं, जिसमें इसकी गांठें वगैरह घी की ख़त्म हो जाए। अब हम आपको दिखाते हैं कि इसकी एक मुट्ठी बन जाए। ये इस तरह से मोइन बहुत अच्छा हो गया है। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आटा गूंद लेंगे। आटा हमें रोटी के आटे की तरह गूंदना है, लचीला और सॉफ्ट। तो हम वैसा आटा तैयार करेंगे, पर पानी हमें थोड़ा-थोड़ा ही डालना है, नहीं तो आटा गीला हो जाएगा। ये मूंग बरी की कचौरियाँ बहुत मज़ेदार होती हैं, बहुत जल्दी बनकर तैयार होती हैं। दाल भिगाने की झंझट ही नहीं है और ना ही बहुत टाइम लगता है। ये देखिए, हमारा आटा हमने इस तरह से सॉफ्ट आटा गूंद दिया है। अब हम आपको दिखाते हैं कि ये कितना लचीला गूंधा है। इसी तरह का आटा चाहिए। समोसे का आटा हमें टाइट चाहिए होता है, वो टाइट आटे से समोसे बनते हैं और कचौरियाँ सॉफ्ट आटे की बनती हैं। तो ये देखिए, ये सॉफ्ट आटा हमारा तैयार हो चुका है। इसे हम आपको दिखाते हैं ये कितना लचीला है। और अब हम इसे ढककर रखेंगे 20 मिनट के लिए। एक गीले कपड़े से हमें इसे ढककर रखना है। ये हम गीले कपड़े से ढक दे रहे हैं इसे। ये 20 मिनट में आटा फूल जाएगा हमारा। और, और ये बरियों को हमने छान लिया है, सारा पानी इसका निकल गया और इसे हम हाथ से मसल लेंगे। इसे हमें ग्राइंड नहीं करना है, ग्राइंड करने से ये पेस्ट बन जाएगा बरियों का, तो ये बहुत जल्दी फूल जाती हैं।
और इस तरह से अगर हम मसलते हैं तो दरदरी दाल ही आएगी, जैसे कि बरियों की होती है। और कचौरी में जो दाल इस्तेमाल की जाती है वो थोड़ी दरदरी ही रहती है। टू टेबल स्पून हमने धनिया लिया, वन टेबल स्पून ज़ीरा, वन टेबल स्पून सौंफ, दस बारह काली मिर्च और इसके साथ ही हमने उसमें हींग डाल दिया था। ये ऑयल हमारा गर्म हो गया तो दरदरा कुटा मसाला हमने टू टेबल स्पून इसमें ऐड कर दिया। अब इसके साथ हमने बेसन डाला है टू टेबल स्पून और इसमें जब तक एक अच्छी सौंधी खुशबू नहीं आ जाती तब तक इसे हमें भूनना है। अब ये हमारा भुन चुका है। अब हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून और जो हमने दरदरा कुटा मसाला रखा था उसको भी डाल दिया। हींग हमने उसमें डाली है तो अलग से ज़रूरत नहीं है डालने की। और ये बरियों का जो हमने बना कर रखा था मसल कर पेस्ट उसको डाल दिया। और इसे हमें तब तक भूनना है जब तक ये सूख नहीं जाता है। ये वन टीस्पून लाल मिर्च, कसूरी मेथी, हाफ़ टी स्पून काला नमक, हाफ़ टी स्पून नमक, इसको भी हमने ऐड कर दिया। और बरियों में भी पहले से मसाला था, मिर्च वगैरह, अदरक मिर्च सब बरी में डाला जाता है, तो इससे ज़्यादा मसाला ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये देखिए ये सूख चुका है। और जो इसमें गांठें वगैरह होंगी तो उसे हमें चम्मच से इस तरह से तोड़ लेना है गांठों को। ये हमारा मसाला सारा एक सार हो गया है। ये बरी और मसाले आपस में बिल्कुल मिल गए हैं। अब हम फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो हम इसे एक प्लेट में खाली कर लेते हैं जिसमें ये ठंडा हो जाए। और हमने कढ़ाई चढ़ा दी, इसमें ऑयल डालेंगे। ऑयल हमारा जब तक गर्म होगा तो हम कचौरियों की तैयारी कर लेंगे। तो ये ऑयल हमने गर्म होने रख दिया और फुल फ्लेम पर नहीं रखा है, मीडियम स्लो पर ही रखा है ऑयल गर्म होने। और इसके हम लोइयाँ तोड़ ले रहे हैं आटे की। इस तरह से हमें इसकी लोइयाँ बनाना है। आटे की लोइयों को हमें बड़ा रखना है और ये जो मसालों की लोइयाँ हैं बरी की, उसे हमें छोटा रखना है, क्योंकि अगर हम लोइयों के बराबर रखेंगे तो वो फट जाएंगी कचौरियाँ। ये देखिए इस साइज़ के हमने ये बॉल्स बना ली है, इसकी छोटी-छोटी। इस तरह से हमें बॉल्स बनाना है। अब हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए कितना मुलायम आटा गूंधा है और ये छोटी-छोटी बॉल्स तैयार है और बहुत आसानी से ये हाथ पर फैल रहा है। हमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। ये बॉल्स को हमने सेंटर में रखा और अंगूठे से प्रेस करके और दूसरे साइड हाथ से हम इसे इस तरह से फोल्ड करके इसका ये एक्स्ट्रा आटा निकाल देंगे।
इसे हम प्रेस करते जाएँगे, सेंटर से कम प्रेस करेंगे। अगर हम सेंटर में ज़्यादा प्रेस करते हैं तो ये हमारी कचौरियाँ फट जाएँगी। ये देखिए, जो ये हथेली का हमारा नीचे वाला साइड होता है उससे हम दबा दबा कर इसको और अपनी उंगलियों की मदद से इसे फैला लेंगे। इसी तरह हम आपको दूसरी भी दिखाते हैं। इसको भी ये देखिए सेंटर से हम दबा रहे हैं, प्रेस कर रहे हैं और बीच में हमें नहीं करना है ज़्यादा। अब इसमें भी हम एक छोटी बॉल्स रखेंगे और उसको भी फिर हम इसी तरह से फोल्ड करेंगे। ये इस तरह से हमें अंगूठे से इसे दबाना है बॉल्स को और इसको मोड़ते जाना है और ये जो एक्स्ट्रा आटा बचेगा इसको हम इसमें ही दबा देंगे। हम दो तीन तरीके से आपको बता रहे हैं। ये इस तरह से प्रेस करते जाएँगे, ये फैल जाएगी। अगर आप ऐसे नहीं बना पा रहे हैं तो आप बेल के भी बना सकते हैं, बस आप इसको ज़्यादा पतला नहीं बेलिएगा सेंटर में, तो उससे कचौरियाँ आपकी अच्छी बनेंगी। तो ये देखिए, ये दूसरी भी तैयार हो गई है। ये कचौरी बहुत फूली फूली बनती है और बहुत टेस्टी, खस्ता भी बहुत रहती है। ये अब हमने ये लोई ली, इसको भी हमने इसी तरह फैलाया और इसी तरह हमें सेंटर में रखना है। हम आपको एक एक अच्छी तरीके से बता रहे हैं जिसमें आपको कोई परेशानी ना हो, आप आसानी से कचौरियाँ बना सकें। ये इस तरह से, और ये बढ़ा हुआ आटा आप चाहे निकाल दीजिए और चाहे उसमें ही प्रेस कर दीजिए और इस तरह से आप साइड से दबाते जाइए, तो ये आपकी बहुत ही शानदार कचौरियाँ बनेंगी। ये इस तरह से दाल की कचौरियाँ तो सभी बनाते हैं, आप एक बार बरी की कचौरी बना कर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। कोई जज ही नहीं कर पाएगा कि आपने इसको बरियों से बनाया है। ऑयल गर्म हो गया था, अब हमने इसमें कचौरियाँ डाल दी। मीडियम फ्लेम पर ही ऑयल है हमारा, मीडियम स्लो। हाई फ्लेम पर हमें इसे नहीं फ्राई करना है। और जब तक ये अपने आप ऊपर नहीं आती हैं तेल के ऊपर कचौरियाँ, तब तक हमें इसे पलटना भी नहीं है, चलाना भी नहीं है। आपका फ्राई करने में ही जो टाइम लगेगा ज़्यादा वही टाइम होगा, बाकी ये कचौरियाँ बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता, बहुत जल्दी बनकर तैयार होती हैं। तो आप इस तरह से देख सकते हैं, अब ये ऊपर आ चुकी हैं। अब हम इन्हें पलट देंगे। ये इस तरह हम कचौरियों को पलट देंगे और आप देख सकते हैं ये फूल भी रही हैं।
और जब तक ये अच्छा गोल्डन कलर नहीं आ जाता, तब तक हम इसे उलट पलट कर इसी तरह फ्राई करेंगे, जिसमें हमारी अच्छी खस्ता कचौरियाँ बनकर तैयार हो। आप चाहें तो बीच में थोड़ा फ्लेम हाई करके फिर स्लो करके सेक सकते हैं या फ्राई कर सकते हैं, पर बहुत देर के लिए नहीं नहीं तो आपकी कचौरियाँ अच्छी नहीं फ्राई होंगी और अंदर से कच्ची रह जाएंगी। और आप इस तरह से फ्राई करेंगे तो बहुत ही खस्ता कचौरियाँ बनकर तैयार होंगी। तो आप इसे सुबह के नाश्ते में, शाम को चाय के वक्त, आप किसी भी वक्त बना सकते हैं। आपके यहाँ गेस्ट आ जाएं तब भी आप इसे झटपट बना सकते हैं। तो यह हमारी बहुत ही शानदार मूंग बरी की कचौरियाँ बनकर तैयार हुई हैं। आपको हम एक तोड़कर दिखाते हैं और ये देखिए कितनी खस्ता, कितनी करारी कचौरी है ये। और मसाला भी देखिए आप इसका, खाने में बहुत ही टेस्टी, बहुत लाजवाब। अगर आपको मेरी ये Recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।